यस, स्टार्ट करते हैं जेईई मेंस के थर्ड सितंबर का शिफ्ट टू पेपर का सॉल्यूशन। शिफ्ट टू पेपर भी सेकेंड सितंबर शिफ्ट टू और थर्ड सितंबर शिफ्ट वन की तरह ही था, यानी जो शिफ्ट वन का पेपर था सेकेंड सितंबर का, उस जितना सिंपल तो नहीं था। ये तीनों पेपर ही थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग थे। कट ऑफ की बात करें तो अस्सी प्लस पर आप बिल्कुल सेफ हैं। पेपर में अगर सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चन राइट रहे तो मैं बिल्कुल श्योर हूं कि आपने बहुत अच्छा स्कोर किया होगा। मतलब मैथ्स एक ऐसा था, अभी आप देखेंगे कि मेरे साथ आप इसको जब सॉल्व करेंगे तो कुछ डिफरेंट अप्रोच आपको समझ में आएगी, लॉजिक आपको समझ में आएंगे और अप्रोक्सीमेट थर्टी से थर्टी फाइव मिनट में आप पूरे पेपर को सॉल्व कर सकते हैं एक राइट अप्रोच के साथ। तो चलिए क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, एक एक करके समझते चलेंगे। जैसे देखिए क्वेश्चन क्या था, coefficient of independent term of x in the expansion of three x square by two minus one by three x की power nine is lambda, then eighteen lambda क्या होगा। मेमोरी बेस्ड पेपर्स हैं, मोस्ट प्रोबेबल करेक्ट ही होंगे, फिर भी कुछ चेंज हो सकता है। The coefficient of term independent of x, अब इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स का मतलब ये हुआ कि आप लॉजिक से ही बता सकते हैं, यहाँ पावर टू है, यहाँ पावर वन है, तो जब इसकी पावर थ्री होगी तो सिक्स होगा, और जब इसकी पावर सिक्स होगी तो इंडिपेंडेंट मिलेगा, यानी आप लॉजिकली बोल सकते हैं सेवन टर्म। एक तरीका ये था। एक मैंने आपको एक डायरेक्ट फॉर्मूला बताया हुआ, a x power p plus b x power q whole power n। अगर इसमें कोफिशिएंट ऑफ जेड निकालना हो तो डायरेक्ट फॉर्मूला यूज किया करिए, n minus r into p plus q r। तो अगर मैं इसमें करता यूज तो देखिए क्या लिखता, nine minus r into two minus r this equal to zero, independent बोला है तो आर इक्वल टू यहां पर आ गया एटीन सिक्स, यानी टर्म जो है वो सेवेंथ होगा। अब सेवेंथ टर्म क्या होगा, तो जब आप सेवन टर्म निकालेंगे तो देखिए क्या आएगा। सेवन टर्म निकालेंगे तो क्या आएगा बेटा, सिक्स प्लस वन लिखेंगे, ये लिखेंगे तो कितना, nine C six into three by two की power three into one by three की पावर सिक्स। याद रखिए इवन है तो प्लस हो जाएगा। ये दिया हुआ है लेमडा है ना, तो आपको एटीन लेमडा बताना है। तो नाइन सी सिक्स यानी nine C three nine eight seven upon three two one, ये three cube cancel, one upon eight और ये one upon three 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 मतलब ट्वेंटी सेवन या three into three into three ऐसा बचा मान लीजिए। यस और नो। अब देखिए एट से पूरा एट कैंसिल, थ्री से ये थ्री टाइम कैंसिल, ये भी कैंसिल, तो आपको एक तरह से मिला सेवन बाय एटीन। यही लेमडा है, पर आपसे पूछा एटीन लेमडा, देखो इस तरह से पूछे जाते हैं क्वेश्चन, तो एटीन एटीन कैंसिल, तो बचा क्या, ओनली सेवन, तो seven is a right answer. बिल्कुल कंसेप्चुअल पेपर, एनसीईआरटी अगर किसी ने बहुत अच्छे से सॉल्व किया तो पेपर बहुत अच्छे से सॉल्व किया जा सकता था। चलिए नोट करिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, देखिए क्या है।
If sine inverse root x upon root one plus x dx equal to a x tan inverse root x plus b x plus c, मतलब यहाँ कोई x का फंक्शन है, यहाँ पर भी कोई x का फंक्शन है, a और b बताना है। थोड़ा सा अगर ध्यान दें इस क्वेश्चन में तो एक चीज आपको समझ में आ रही होगी कि साइन इनवर्स x लिखा हुआ था और साइन से आंसर में टेन कैसे आएगा। जब भी आ सकता है जब साइन इनवर्स को आप कन्वर्ट ही टेन में कर लें, है ना। अगर आप साइन इनवर्स को टेन में ही कन्वर्ट कर लेंगे तो प्रॉब्लम खत्म। साइन इनवर्स क्या है, root x upon root one plus x. इस सिंपल, आप लॉजिक से भी मेंटली करना है वैसे, ये रूट एक्स, ये रूट वन प्लस एक्स, इसका स्क्वायर माइनस इसका स्क्वायर तो वन बचा। यानी आपको एक्चुअल क्वेश्चन ऐसा था tan inverse root x d x, yes और नो। एक्चुअल क्वेश्चन ये था, इसीलिए तो ये आया। अब इसमें आपने वन का मल्टीप्लाई मान लिया, यानी बाय पार्ट से कर दिया, तो बाय पार्ट से करेंगे तो x tan inverse root x minus इसका वन का हुआ x, root x का one upon one plus x into root x का two root x d x, yes और नो। यानी एक तरह से आप ऐसा बोल सकते हैं x into tan inverse root x minus, ये बार बार मत लिखना, मैं तो समझा रहा हूं इसलिए, जो चीज केवल इसी के इंटीग्रेशन का सोचो, मतलब मैं अलग से आपको बोलूं तो हर स्टेप मायने रखती है, आप मत करो उसको बार बार लिखने का काम। आप यहां समझो क्या आया आपके पास, वन बाय टू भी बाहर लिख दो, आपके पास ऐसा आया root x upon one plus x d x, एक तरह से ये आया, यस और नो। इसका एक सिंपल, या ऐसा जो लिखा था वो भी लिखा रहने दे सकते थे आप, मतलब आपके पास जो आया वो ये आया, क्या आया, वन अपॉन एक्स अपॉन, ध्यान दीजिएगा, two root x into one plus x d x, yes और नो। अगर मैं रूट एक्स को थोड़ी देर के लिए टी मान लूं तो इसका डिफरेंशिएशन होता है one upon two root x d x equal to d t. देखो यही है ना, तो ये पूरा बन गया डी टी, ये हो गया t square upon one plus t square d t, plus one कर दो माइनस वन कर दो कैंसिल, तो t minus tan inverse t, और t मतलब root x minus tan inverse root x, yes और नो। ये पूरा रिजल्ट वन बाय टू के साथ मिला, तो minus root of x plus tan inverse root x. ये देखिए टेन इनवर्स रूट एक्स आपने कॉमन लिया तो आपको मिला x plus one minus root x, पहले पूछा है तो ये x plus one ये मिल गया आपको, तो x plus one और साथ में माइनस ऑफ रूट एक्स, ये रिजल्ट आ गया। Is that clear? Note down. कितना अच्छा, और आप आराम से इस क्वेश्चन को मैनेज कर सकते थे, बस बहुत अच्छे से कंसेप्ट और टेक्निक्स होनी चाहिए आपके पास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
The equal circle of radius two root five passes through the latus rectum of y square equal to four x, then find the distance between center of the circle, right? इस क्वेश्चन को लॉजिक से समझते हैं क्या करना है। बस एक ही चीज बोलूंगा, बहुत अच्छे से पढ़ाई करिए। बहुत सारे बच्चे impetus gurukul के ऑनलाइन कोर्स से जुड़े हैं जेई के, आप भी चाहें तो जुड़ सकते हैं, रेगुलर उसमें क्लास होती है। देखिए क्या होता है, ये क्वेश्चन समझे। Two equal circle of radius two root five passes through the, अब अगर आप इसको डायग्राम को समझे तो ऐसा समझ लीजिए, सिंपल डायग्राम बनाओ। मान लीजिए ये लेटस रेक्टम है, एकदम अलग से बनाओगे तो थोड़ा सा दो डायग्राम बनाने में, ये लेटस रेक्टम है तो एक सर्कल इससे ही जा रहा है और ऐसा ही एक और सर्कल जा रहा है, दोनों के रेडियस सेम है। अच्छा, लेटस रेक्टम का मिड पॉइंट फोकस होता है, ये आपको पता है, तो ये फोकस के कोऑर्डिनेट हो गए one zero. Latus rectum end के कोऑर्डिनेट होते हैं कितने, ए कॉमा टू है, तो वन कॉमा टू, वैसे उसकी जरूरत है नहीं। अच्छा, इसका सेंटर सी वन है, इसका सेंटर सी टू, इसका रेडियस आपको पहले से पता है क्या है, टू रूट फाइव। तो मैं ये डिस्टेंस निकाल सकता हूं पाइथागोरस थ्योरम से, क्योंकि ये जो डिस्टेंस है ये टू है, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा फोर ट्वेंटी माइनस फोर यानी सिक्सटीन फोर। तो ये लेंथ कितनी बेटा, फोर। अगर ये लेंथ फोर तो ये लेंथ भी फोर होगी, क्योंकि दोनों के सेंटर भी, मतलब दोनों के रेडियस सेम है इसलिए। तो फोर और फोर, तो फोर प्लस फोर कितना हो गया, एट। तो correct answer will be eight. कितना बढ़िया छोटे से लॉजिक से आपने इस क्वेश्चन को कर लिया। एक बार फिर समझ लीजिए इस क्वेश्चन को कि आपने किया क्या यहां पर। ऐसा एक तरह से मान सकते हो कि ये एक सर्कल है, ये एक लाइन है, ये इस तरह से आपको यहाँ के कोऑर्डिनेट पता थे, तो राइट ट्रायंगल से आपने इसको सॉल्व किया। ओके, नोट करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या है, integral of zero to one by two x square upon one minus x square power three by two d x equal to k by six, then k, k कितना होगा ये पूछा है। कभी भी याद रखिए जब वन माइनस एक्स स्क्वायर दिया हो तो एक सिंपल टेक्निक से x को साइन थीटा लिखो, वन प्लस एक्स स्क्वायर दिया हो तो x को टेन थीटा लिखो, एक्स स्क्वायर माइनस वन दिया हो तो x को सेक थीटा लिखो। ये एक आप दिमाग में रखिए। अब यहां पर अगर मैं x की जगह साइन थीटा मान लूं तो बताओ dx कितना होगा, cos square theta d theta. यहां पर आया जीरो पे जीरो, वन पर pi by six, x square मतलब sine square theta cos theta upon one minus sine square theta cos square theta, और कॉस से कॉस हो जाए कॉस क्यूब थीटा। तो एक तरह से एक कॉस कैंसिल, तो टेन स्क्वायर थीटा बचा जिसको आप चाहें तो अब आप यहां पर जाके आंसर लिख सकते हैं डायरेक्ट। कैसे, क्योंकि आप टेन स्क्वायर थीटा को लिखोगे sec square theta minus one into d theta, आप ये स्टेप डायरेक्ट लिखते हैं tan theta minus theta, zero to pi by six. Pi by six रखा तो one by root three minus pi upon root pi upon six, L C M तो ऑब्वियसली बेटा सिक्स आएगा, तो ये हो जाएगा कितना two root three, yes और नो, क्योंकि आप सिक्स को ऐसा लिख सकते हो root three root three into two, तो एक रूट थ्री कैंसिल तो two root three minus of pi, okay. तो ये आ गया two root three minus pi by six. आपसे ये पूछा है, इसी को वो के बोल रहे हैं, तो two root three minus pi is a right answer. Clear? Note करो क्वेश्चन को। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, देखिए क्या है। इस तरह के क्वेश्चन देखो काफी सिमिलरिटी होती है पेपर में, इसका कंसेप्ट भी यही है मेरे एनालिसिस का कि आप जरा इस एनालिसिस को देखेंगे और जब समझेंगे कि अप्रोच में कहां क्या चेंज ला सकते हैं, वो आपका बहुत टाइम सेव करेगा। जैसे देखिए यहां पर बोला x square by twenty five plus y square by b square equal to one and x square by sixteen minus y square by b square equal to one are ellipse and hyperbola respectively such that E one E two equal to one, where E one and E two are eccentricity. If distance between foci of ellipse is alpha and hyperbola is beta, then alpha और beta. Okay, question को आप समझ में आ गया होगा, आपको थोड़ा छोटा करते हैं। अब देखिए सबसे पहले एलिप्स की इक्वेशन ये दी है, x square upon twenty five plus y square upon b square equal to one. Distance between foci होता है टू ए ई, वन मान लो इसको, और ए बी फाइव है तो ऐसा मान सकते हो आप, तो two into five into E one, ये हो गई टू ए ई, यानी एक तरह से टेन ई वन, ठीक है। अब ऐसे ही हाइपरबोला की इक्वेशन ये दी है, x square by sixteen minus y square upon b equal to one, ठीक है। इसका भी two A E E two ले लो, ये हो गई इसका टू ए ई, मतलब डिस्टेंस इन फोकाई, यानी एट ई टू। अब एक चीज बताइए कि आपको ऐसा गिवन है कि ई वन और ई टू जो है वो वन है, इन दोनों का अगर मैं मल्टीप्लाई करूं तो ten into eight eighty into E one E two आता है। आप देखो ऑप्शन में एट्टी कौन दे रहा है, ये फोर फाइव नहीं है, सेवेंटी नहीं है, फोर टेन ट्वेंटी नहीं है, एट्टी, ये हो गया। आप इस पे लॉजिक लगा सकते थे एट और टेन होगा। अब कैसे करना कैसे वो बता देता हूं। पहले की इसेंट्रिसिटी क्या होगी, देखिए E one square into E two square equal to one होगा, मेथड से देर नहीं लगेगी। ई वन स्क्वायर मतलब एलिप्स के लिए, तो one minus b square upon twenty five into one minus plus b square upon sixteen this equal to one. आप थोड़ी देर के लिए बी स्क्वायर को एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन जैसा x मान लो, ये x का उधर से कोई रिलेशन नहीं है, तो आप खुद ही बोलेंगे कि twenty five minus x into sixteen plus x equal to twenty five into sixteen, yes और नो। आप देखो twenty five into sixteen cancel हो जाएगा, minus sixteen x plus twenty five x equal to twenty five plus x square भी आएगा, ट्वेंटी फाइव इंटू सिक्सटीन ये भी कैंसिल आपस में, यस और नो। तो एक तरह से आपके पास x square plus nine x equal to zero ऐसा बचा, तो x common ले लो, एक मिनट, एक्स स्क्वायर ये एक minute minus sixteen x plus twenty five, yes ठीक है, और माइनस का एक्स स्क्वायर, सॉरी माइनस का एक्स स्क्वायर, तो आपके पास बचा x square minus nine x equal to zero, तो x zero तो होगा नहीं, तो x equal to nine यानी x equal to b square, x क्या था बी स्क्वायर, तो बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई नाइन, बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई नाइन, या हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि x की वैल्यू कितनी आ गई एक तरह से, मतलब b की वैल्यू कितनी आ गई बेटा थ्री। क्वेश्चन सॉल्व हो गया। कैसे? क्योंकि जब आप यहां पर नाइन रखते हैं तो कितना आएगा, इसेंट्रिसिटी ऑफ इलिप्स आएगी फोर बाय फाइव, जिसे ई वन बोलोगे, इसेंट्रिसिटी ऑफ हाइपरबोला आएगा ट्वेंटी फाइव बाय फोर, ये आ गया four by five and five by four. अब टेन इंटू ई वन, तो ten into four by five बेटा, ये टू टाइम कैंसिल, तो एट आ गया, देखो एट आ गया। ऐसे ही यहां पर एट ही था तो एट इंटू कितना था फाइव बाय फोर, ये देखो टू टाइम कैंसिल तो टेन आ गया। यस और नो? यानी आप मेथड से भी उतनी ही जल्दी कर सकते हैं जितनी जल्दी लॉजिक से, बट दोनों चीजें क्लियर होना चाहिए जिससे क्वेश्चन का आपका टाइम सेव हो। नोट करिए क्वेश्चन को, देखिए क्या है, the probability of five digit number that are made up to up exactly two distinct digit is, ठीक है, आपको बताना the probability of five digit number that are made up exactly two digit distinct, मतलब दो डिजिट ही बताना और वो दोनों अलग अलग हो। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छे से समझने वाला क्वेश्चन है। देखिए क्या करेंगे, क्वेश्चन को जरा समझें हम कि यहां पर फाइव डिजिट नंबर बोले तो फाइव डिजिट नंबर के अगर टोटल केसेस देखें तो क्या होंगे, नंबर ये लोगे zero one two three four up to nine.
पहले प्लेस पे जीरो नहीं आएगा तो नाइन पॉसिबिलिटी, यहां टेन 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 टेन, यानी nine into ten power four, ये टोटल केसेस हैं। ये छोड़ दीजिए। अब आपको टू डिजिट के नंबर, टू मतलब फाइव डिजिट का ही नंबर लेना है, पर नंबर ऐसा लेना है बेटा कि उसमें एग्जैक्टली टू डिजिट ही आए। जैसे एग्जांपल कि आपने थ्री और फोर लिया तो आपके नंबर ये बने three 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 four या three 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 four four, ऐसे। ये नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये दिमाग में रखना। तो बहुत अच्छा समझने वाला क्वेश्चन है। मैं कहूंगा इस क्वेश्चन को अगर आप कहीं कंफ्यूजन था तो सबसे बाद में करना चाहिए। कई बार ऐसे क्वेश्चन ही आपसे मिस्टेक या टाइम आपका बढ़ा देते हैं, इन पर भी आपको ध्यान देना है। तो अब सुनिए क्या करेंगे इसमें, सिंपल सा लॉजिक है। सबसे पहले दो पॉसिबिलिटी है, एक कि जीरो के बिना सोचे हम और एक जीरो के साथ सोचें। मतलब सिलेक्टेड नंबर मान लो जीरो और थ्री होता तो अलग सोचते और सिलेक्टेड नंबर नॉन जीरो होता तो अलग सोचते। तो पहला मान लेते हैं कि जीरो नहीं है तो नाइन में से टू सिलेक्ट किए। अब ये जो दो नंबर जो भी आए होंगे, मान लो थ्री और फाइव आया, तो इनसे बनाना है। पहले प्लेस पे two possibility, two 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 two, two power five thirty two. But but दो केस ऐसे होंगे कि पूरे नंबर में थ्री आ गया, पूरे में फाइव आ गया, यानी आप याद रखेंगे थर्टी टू माइनस टू यानी थर्टी। अब एक जीरो तो ले ही लिया और जीरो के साथ नौ में से कोई एक नंबर ले लिया। अब सोचिए आपके पास क्या एग्जांपल है, हो सकता है जीरो और सिक्स हो। अब जरा बताओ इसमें पांच डिजिट के नंबर कैसे बनेंगे? तो पहले प्लेस पे जीरो आएगा नहीं, सिक्स आएगा, एक ही पॉसिबिलिटी। यहां पर जीरो सिक्स दो पॉसिबिलिटी, यहां पर जीरो सिक्स दो, यहां जीरो सिक्स दो, यहां जीरो सिक्स दो, सिक्सटीन। अब इस सिक्सटीन में एक केस ये होगा, इसकी कोई दिक्कत नहीं, एग्जैक्टली टू डिजिट है, बट एक केस ये भी हो सकता है जो नहीं लेना होगा, तो माइनस वन करना, तो यहां हो गया फिफ्टीन। यस और नो, यहां हो गया फिफ्टीन। बस यही एक चीज थी जो ध्यान रखनी थी। अब बताइए क्या हुआ, upon nine into ten power four. अब देखो नाइन सी टू कितना, nine into eight, eight by two मतलब four, thirty plus nine into fifteen, fifteen है ये, upon nine into ten power four, nine cancel, one twenty plus ये नाइन कॉमन निकल गया था, fifteen by ten power four, यानी आप बोल सकते हो one thirty five upon ten power four. बस ध्यान ये रखना था कि जब आप जीरो ले रहे हैं तो आपको two power four minus one लिखना था, और जब आप जीरो के अलावा ले रहे हैं तो two power five minus two लिखना था। यहां पर यही एक समझने वाला आइटम था कि जो नंबर बना रहे हैं उनको किस ढंग से हम लें। ओके, नोट करिए क्वेश्चन को।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The orthocentre of triangle A B C where vertices are. देखिए ऑर्थोसेंटर पूछा है, ऑर्थोसेंटर सीधे ऑप्शन से भी कर सकते हैं। ए है माइनस वन सेवन, बी है minus seven one and C है five minus five. Orthocentre की बात कर रहे हैं, सिंपल सा लॉजिक है, line passing through vertex perpendicular to the opposite side. तो इसका स्लोप आप एक सेकंड में बता सकते हो, one plus five six minus seven, एक मिनट फाइव माइनस फाइव ही है ना, हाँ ठीक है, वन माइनस सेवन, हाँ कोई दिक्कत, वन माइनस, ठीक है। अच्छा इसका अगर मैं आपसे बोलूं स्लोप बताओ तो आपने कहा one plus five six minus seven minus five minus twelve, यानी माइनस वन बाई टू, तो इस लाइन का हो गया two. Line passing through vertex and perpendicular to the opposite side, तो y minus seven equal to, steps आपको लिखने के लिए समझा रहा हूं, तो two x minus y plus nine equal to zero. जो ऑप्शन इसको सेटिस्फाई करे वो ठीक, अगर दो कर रहे होंगे तो अगली इक्वेशन निकालेंगे, नहीं कर रहे होंगे तो नहीं निकालेंगे। जैसे ऑप्शन ए रखा minus six minus three minus six minus three plus nine, ये कर रहा है, अभी देखते हैं। इस पर आओ, six plus three nine plus nine zero, ये नहीं कर रहा। सिक्स माइनस थ्री ये भी नहीं कर रहा है, कट वो रखो, माइनस सिक्स प्लस थ्री ये भी नहीं कर रहा, तो बस यही करेक्ट आंसर हो गया। Minus three comma three is a right answer. यानी अगर कंसेप्ट, बिल्कुल कंसेप्चुअल क्वेश्चन था, आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते थे। नोट करिए क्वेश्चन को। M arithmetic mean and three geometric mean are insert between three and twenty three and two forty three. यहां पर m arithmetic mean insert करना है, ओके। तो आपको पता है लास्ट टर्म इक्वल टू क्या होता है, a plus m plus two minus one into d, याद होगा, ये मैंने बोला भी था, मिस्टेक होती है इसमें, यहां m plus one आएगा नीचे, ये d है। अच्छा आपको ये भी पता है कि थ्री और टू फोर्टी थ्री के बीच में लॉजिक से समझ में आता है, थ्री ज्योमेट्रिक मीन है तो नाइन ट्वेंटी सेवन एट्टी one ही होंगे, दिख भी रहे। तो आपको क्या बोला है बताइए, second geometric mean equal to fourth arithmetic mean, तो फोर्थ अर्थमेटिक मीन मतलब थ्री प्लस फोर डी, तो four into two forty by m plus one.
ठीक है, fourth arithmetic mean, then the value of m, ये बताना है। फोर डी था तो डी की वैल्यू डाल दी मैंने। ये हो गया कितना ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में फोर का डिवाइड हुआ तो six equal to two forty upon m plus one, तो सिक्स एम प्लस सिक्स तो टू थर्टी फोर, तो m equal to six three जा एंड फाइव नाइन जा थर्टी नाइन, तो m की वैल्यू कितनी आ गई थर्टी नाइन, यानी इसके बीच में हमने thirty nine arithmetic mean insert किए होंगे। क्लियर, नोट कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए क्या है। A normal is drawn to parabola y square equal to four x at one two and tangent is drawn y equal to e power x at c comma e power c. If tangent and normal intersect at x axis then find the value of c. ठीक है, इससे आप नॉर्मल ले रहे हैं, वो सॉरी हाँ नॉर्मल ही ले रहे हैं, तो बताइए इसका डिफरेंशिएशन क्या हुआ, dy by d x equal to four upon two y. तो कोशिश करा करिए, ये देखिए तो इक्वेशन ऑफ नॉर्मल क्या हो गई, y minus two equal to, ये स्लोप ऑफ टेंजेंट है बेटा, तो नॉर्मल का ये हो गया, तो y minus two equal to minus x plus one या x plus y equal to three. अब ये नॉर्मल ये है जो है वो x axis पर मीट करेगी और उसकी टेंजेंट भी x axis पर मीट करेगी एक ही पॉइंट पर, लिखा है ना tangent and normal intersect at x axis. तो अगर x axis पर कभी भी कोई लाइन मीट करे, ये x axis है, तो उसका y coordinate zero होता है, तो y zero रख दो तो थ्री जीरो इसके कोऑर्डिनेट होंगे। अब इसकी टेंजेंट की इक्वेशन निकालो, किससे, c और e power c से। बोलो dy by d x, e power x ही रहेगा, तो y minus e power c equal to e power c into x minus c. अब कहां पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, थ्री जीरो पे, अब उलझना मत, सीधे रख दो थ्री जीरो, तो y की जगह जीरो, तो माइनस ई पावर सी ये भी कैंसिल, और x की जगह थ्री माइनस सी, तो c equal to four, ये आ गया answer, c equal to four. Is that clear? Note करिए क्वेश्चन को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या काफी अच्छा क्वेश्चन है। If the sum of first n term of the series is four eighty eight and nth term is negative, nth term negative है, then Tn पूछा है। अब एक बार बताओ भैया, nth term negative है, Tn पूछा है, तो Tn भी तो नेगेटिव होगा। अगर इसको देखें लॉजिक से तो एक ही ऑप्शन में नेगेटिव है, आप मार्क कर सकते थे और कुछ नहीं होगा। बाकी रहा सवाल मेथड से, वो भी करते हैं, पर आपको ये लॉजिक क्लियर होना चाहिए कि क्या बोला गया। अब देखिए बाय फाइव बाय फाइव सब में दिया, तो आप थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा कि ये सीरीज जो है ये जो सीरीज है इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, अगर इसको भी फाइव लिखना चाहें तो hundred by five, ninety eight by five, ninety six by five, ऐसी सीरीज है। तो कब तक जाना, निगेटिव टर्म, इसका समेशन भी दिया है, तो इसके एन टर्म का समेशन मतलब four eighty eight equal to n by two, two into a plus n minus one into d minus two by five. Yes और नो? टू टू इससे कैंसिल, फाइव निकल के इसके साथ मल्टीप्लाई भी कर सकते हो आप चाहो तो। Four eight eight into five equal to n, यहां बचा कितना हंड्रेड, टू तो कॉमन निकल गया था हंड्रेड प्लस एन माइनस का एन, सॉरी थोड़ा ध्यान रखना आप, ये ऐसा बचेगा एन, यहाँ पे hundred minus n plus one, या आप ऐसा भी बोल सकते हैं कि फोर एटी एट, ये देखिए जीरो फोर फोर और फिर twenty two four, yes और no, two four four zero equal to minus n square plus hundred and one n, या एन स्क्वायर प्लस sorry ये आ गया n square minus hundred and one n plus two four four zero equal to zero. Factor बनाओ, सिक्सटी इंटू फोर्टी करते हो तो टू फोर्टी, तो सिक्सटी वन इंटू फोर्टी कर दो, यस, तो n minus sixty one into n plus forty, वो सॉरी ये भी माइनस आएगा, एन माइनस फोर्टी। अब देखो एन की एक वैल्यू आ गई सिक्सटी वन, एक आ गई फोर्टी, एन की वैल्यू फोर्टी नहीं हो सकती, बताइए क्यों? क्योंकि यहां पर लिखा है nth term is negative, यही इस क्वेश्चन का कीवर्ड है। अब आप सोचिए कि ये टू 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 से कम हो रही है तो पचास टर्म तक तो निगेटिव नहीं आएगा, तो ये तो चालीस है, तो यही करेक्ट होगा लॉजिक से। बस अब आपको टी एन सिक्सटी वन आ गया तो टी सिक्सटी वन निकालना है, तो ए ए कितना है hundred by five plus sixty into minus two by five, तो एक तरह से ये minus twenty by five then minus four, जो हमने लॉजिक से देखते, क्योंकि बाई चांस एक ही ऑप्शन निगेटिव था, ये भी चांस की बात है, पर आपने उस उस वो देखते ही बता दिया था, करना नहीं था, समझाने के लिए आपको बताया कि आगे आप जब आप ये सब करते हैं तो अगर ये आप चांस लेते तो आपका कितना टाइम सेव होता, ये कहीं ना कहीं काम आता।
टाइम सेविंग फैक्टर हमेशा याद रखिए इंपॉर्टेंट होता है, और वही एक चीज है। फिर दूसरा, इसको वेरीफाई करने में भी टाइम खराब मत करना क्योंकि टू टू से कम हो रहा है, और ये इसका कीवर्ड था, जहां पर निगेटिव टर्म आए वही वाला एन कंसीडर करना है, तो फोर्टी पे नहीं आएगा, सिक्सटी वन पे आएगा। डन। और sixty into forty two four four zero होता है, टू फोर डबल जीरो, ये फोर्टी वन था तो मेरे दिमाग में सिक्सटी वन इंटू फोर्टी आ गया, ये देखो, तो four and two four four zero, right. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Surface area, surface area of cube is increasing at the rate of three point six centimetre square per second, ठीक है, यानी dx by dt, नहीं ds by dt, sorry, surface area दिया ना तो ds by dt दिया three point six. Find the rate at which the volume increase when the length is ten centimetre, तो dv by dt आपसे पूछा है। क्यूब का सरफेस एरिया होता है सिक्स एक्स स्क्वायर, अगर साइड सभी साइज को क्या मान लें हम, एक्स एक्स मान लें, अगर सभी लेंथ को एक्स एक्स मान लें तो तो इसका डिफरेंशिएशन करो dx by dt twelve x into dx by dt, ये दिया है three point six upon twelve x equal to dx by dt. इसको ऐसे ही छोड़ दें, कुछ भी बीच में कैंसिल मत करा करो। अब उधर आओ वॉल्यूम पे, volume equal to x cube, तो dv by dt three x square into dx by dt, time waste मत करो, ये रखो three six upon twelve into x into ten, ये थ्री टाइम कैंसिल, ये एक एक्स कैंसिल, तो three x upon ten, x की वैल्यू भी टेन दी हुई है, थ्री एक्स स्क्वायर था बेटा ये, एक्स की वैल्यू भी टेन दी है, तो टेन का स्क्वायर और नीचे एक एक्स कैंसिल हो गया था, एक मिनट कहाँ गए हम, ये आ गया थ्री इंटू थ्री, सॉरी यहां पर ध्यान देना, थ्री एक्स स्क्वायर आया था ना, तो ये मिला कितना nine into x upon upon ये वाला एक एक्स कैंसिल हो चुका था टेन, और एक्स की वैल्यू कितनी दी है टेन, तो टेन अपॉन टेन कैंसिल, तो बचा क्या नाइन, तो nine is a right answer. Clear है बात? बस ध्यान ये रखना है यहां पर कि आपको कहीं मिस्टेक ना हो आपकी। मैं फिर बता देता हूं, वहां पर आपको छोटी सी चीज याद रखनी थी, b equal to था x cube, then dv by d t जब आप लिखते तो three x square into d x by d t लिखते, इसकी वैल्यू यहां से डालते तो three x square into three point six upon twelve x, ये एक्स कैंसिल होता तो three into x three point six था, तो ये थ्री टाइम कैंसिल कर सकते थे। अगर देखो आप इसका पॉइंट हटाते तो ये थ्री टाइम कैंसिल, पर नीचे एक टेन बच जाता, और x भी टेन है और ये भी टेन है और एक थ्री ये बचा रहता, तो nine is a right answer. Done. चलो नोट करो, अगला क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए क्या है, which of the following point lie on a plane containing lines R and R। देखिए आपको क्वेश्चन बोला है कि एक प्लेन दिया हुआ है, समझना क्वेश्चन को, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एक प्लेन दिया है, इस पर दो लाइनें दी हुई हैं, एक ऐसी लाइन जा रही है, एक ऐसी लाइन जा रही है। आपको बताना है इस प्लेन पर कौन सा पॉइंट सेटिस्फाई कर रहा होगा, यानी बेसिकली प्लेन की इक्वेशन निकालनी है। अच्छा, आपको पता है लाइन की इक्वेशन ये होती है R vector equal to A plus lambda M. इसमें लाइन इस पॉइंट से पास होती है और पैरेलल टू एम वेक्टर होती है। ओके, तो हमें यह पता चल गया। अच्छा, प्लेन की इक्वेशन होती है A into x minus x one, B into y minus y one plus C into. अब प्लेन अगर इस, देखो लाइन इस पॉइंट से पास हो रही है, पहली जैसे लिखी है R vector equal to I plus lambda into I plus J plus K, तो इससे पास हो रही है वन कॉमा, मतलब इस, इसके कोऑर्डिनेट होंगे वन जीरो जीरो, तो आप ऐसा लिख सकते हो A into x minus one, B into y minus zero, लिखने के लिए बता रहा हूं जेड माइनस जीरो। अच्छा, इन दोनों लाइन के ये पैरेलल वेक्टर दिए हुए हैं, अगर इन दोनों लाइन के पैरेलल वेक्टर का हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो परपेंडिकुलर वेक्टर मिलता है जो प्लेन का नॉर्मल होगा। यस और नो? समझिए कि ये दोनों लाइनें हैं, मान लो ये दोनों लाइनें हैं, इन दोनों लाइन के पैरेलल वेक्टर हमको दिया हुआ है, उस दोनों पैरेलल वेक्टर का क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो एक परपेंडिकुलर वेक्टर मिलेगा जो कि इसका नॉर्मल होगा। ऐसा बोल सकते हैं करस्पॉन्डिंग, मतलब नॉर्मल यानी उसके पैरेलल होगा। तो आपको क्या क्या दिया है देख लो अलग से, यहां लिख लेते हैं, बताइए क्या क्या दिया बेटा। आई जे के, वैसे ये इसके बिना ही लिखते तो अच्छा, one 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 minus one minus two one, तो three i minus two j minus of k, तो ये मिल गया इसके डायरेक्शन कोसाइन। तो three into this minus two into this minus one into this, है ना बेटा। तो आप ऐसा बोल सकते थे three x minus two y minus z minus three equal to zero. ये आ गई प्लेन की इक्वेशन। इस इक्वेशन को जो पॉइंट सेटिस्फाई करे वो करेक्ट है। जैसे आप ऑप्शन ए रखते तो three minus six minus six नहीं कर रहा ए, रिजेक्ट। बी रखो three plus six minus six minus three, B कर रहा है, ये हो सकता है, यही होगा, खत्म। प्लेन की इक्वेशन आ गई तो आंसर भी आ गया। ये तरीका होता है करने का, नोट कर लीजिए।
यस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या है, limit x tends to a, a square plus two x square की power one by three minus three x square की power one by three, three a square plus x square की power one by three minus four x square और की पावर वन बाय थ्री। अगर मैं इसमें ए रखूं तो ये three a square three a square four a square four a square cancel, यानी एल हॉस्पिटल फॉर्म लगेगी। सीधा सीधा एल हॉस्पिटल फॉर्म से कर दीजिए, आपका विद इन अ सेकेंड हो जाएगा। अच्छा, एल हॉस्पिटल फॉर्म से करते समय भी कुछ कंसेप्ट बताता हूं कि बाद में तो आप लिमिट रखते हैं, जैसे आप इसको समझना one by three a square plus two x square की power minus two by three into four x लिखते, यस और नो। फिर यहां पर ए स्क्वायर लिखते तो थ्री ए स्क्वायर आता, यहां पर क्या लिखते हैं वही same one by three three x square की power minus two by three into into बोलो हाँ सिक्स एक्स लिखते। तो जो चीज यहां पर ए सेम आ जाती तो हम क्यों ना पहले स्टेप में ही कॉमन ले लें, वन बाय थ्री दोनों में आना, वन बाय थ्री इसमें भी आना, इसमें भी आना, वन बाय थ्री कैंसिल। इसका आप जब सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा थ्री ए स्क्वायर की power minus two by three, ठीक है, इन टू में आपको मिला होगा फोर एक्स, तो यानी four a minus six a upon, इसमें आइए, इसमें आपको मिला होगा फोर ए स्क्वायर की power minus two by three, इसका हुआ एक्स स्क्वायर का टू एक्स तो टू ए, इसका हुआ माइनस एट एक्स तो माइनस एट ए। बस ये आपका क्वेश्चन कितने आसानी से हो गया। देखिए अब क्या है कि आपको किस फॉर्मेट में आंसर दिया वो देखना है, ठीक है। ए स्क्वायर तो इधर का पावर, इधर की पावर सब कैंसिल, ये भी कैंसिल। एक तरह से यहां मिला थ्री की power minus two by three, four की power minus two by three, यहां पर मिला बेटा माइनस टू ए, मतलब एक तरह से टू अपॉन सिक्स, तो वन बाय थ्री। तो आपको एक तरह से मिल गया one by three into four by three की पावर टू बाय थ्री। ये देखिए आपने कितना ज्यादा टाइम सेव कर लिया एक राइट टेक्निक से। यानी जो कुछ डिफरेंस, मेरा हमेशा आपको देखो, मैं पढ़ाने में हमेशा एक ही चीज रखता हूं, आज जो बच्चे पढ़ते हैं वो जानते हैं कि मेरा पढ़ाने का एक अप्रोच है कि लॉजिकल पढ़ें, मेंटल वर्क मैक्सिमम करें, समझें कि क्या कर रहे हैं। आपने पूरे इसके डिफरेंशिएशन को बचा दिया, साइड में समझा क्योंकि इसका और इसका डिफरेंशिएशन सेम आना था, सब कैंसिल कर दिया, आपका टाइम भी बच गया, क्वेश्चन जल्दी हो गया, नहीं तो ये टाइम कंज्यूम करता। नोट करिए क्वेश्चन को। देखिए नेक्स्ट क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में है एक्स क्यूब डी वाई। एक काम करते हैं, डी वाई वाले टर्म एक साथ लेते हैं, तो x cube minus x square, ठीक है, और डी एक्स वाले एक साथ लेते हैं, हाँ dx वाले एक साथ लेते हैं तो y भी कॉमन है इसमें, तो y common ले लो, यहां लिख दो y dx के साथ क्या क्या बचा बोलो, two minus x d x, है ना, ठीक है। तो, तो ऐसा हो गया dy upon y equal to two minus x upon x cube minus x square d x. इस तरह का क्वेश्चन है। तो इसका तो हो गया log y, इसका इंटीग्रेशन आपको अलग से सिखा देता हूं मैं, है ना। तो ये कितना है, two minus of x upon x cube minus x square. देखिए आप अलग से मैं बोलूं कि इसको इंटीग्रेट करो, two minus x upon x square common तो x minus one, तो आप कैसे करते हैं, अगर याद हो तो आप इसको ऐसे करते हैं, डायरेक्ट तरीका सिखाया हुआ है वो यूज करते हैं फटाफट। A upon x plus b upon x square plus c upon x minus one. X की वैल्यू जीरो रख दो, x की वैल्यू जीरो रख दो तो b मिल जाएगा, जीरो रखी तो b की value I minus of two, minus of two, x की जगह जीरो रखा तो टू और ये माइनस आ गया, ठीक है। और x की जगह वन रख दीजिए तो ये वन, c की वैल्यू आ गई वन। अब बची केवल एक ही निकालना, वो कंपेयर करके निकाल सकते हो। तो two minus x equal to a into a into ऐसा मिलता, देखो मेंटली कर सकते हैं आप, a into x x minus one plus b into only x minus one plus c into x square. तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट लेते तो a plus सी, सी की वैल्यू वन है तो a की माइनस वन हो गई। अब a की माइनस वन होने से ये आ गया माइनस वन, तो एक तरह से मुझे इंटीग्रेशन मिला minus of log x plus two upon x plus log x minus one बेटा, है ना। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ये डायरेक्ट इसके मैंने डायरेक्ट इंटीग्रल लिखे हैं, वही आपको सीखना है। One upon one upon one upon, partial fraction का इंटीग्रेशन कैसे पढ़ाया था ध्यान होगा आपको। अब क्या होगा कि y to पर, मतलब x की वैल्यू टू पर e है, तो यहां e रखा log e one होता है, यहां पर टू रखा तो minus log two, two by two one, plus two रखा तो log one zero, ये वन से और प्लस c लिखना था यहाँ, वन से वन कैंसिल, तो c की वैल्यू आ गई बेटा log of to, खत्म क्वेश्चन। c की वैल्यू क्या आ गई log of to, तो अब log of to आ गई, तो अब log y equal to बोलो क्या लिखते हैं आप, minus log x plus two upon x plus log x minus one plus log two. पूछा क्या है, y four, यानी x की वैल्यू फोर पर y क्या है, तो x की वैल्यू फोर रखो तो log y minus log four one by two अच्छा यहां पर बचा कितना, log three plus log two, ये हो गया log six, तो log y equal to हो गया log six by log four, यानी log three by two plus one by two, anti log ले लो तो y equal to e power one by two into three by two. देखो किसी में three by two into root e, this is the right answer. थोड़ा सा टाइम लगा पर कहीं अटक नहीं सकते अगर कंसेप्चुअली स्ट्रांग है तो। Note down. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Find the number of three digit number if sum of their digit is ten. Okay, three digit का नंबर बताना है जिनके की their digit is sum of their digit is ten. मतलब एक एग्जांपल की टू थ्री फाइव, इसका सम कितना होता है टेन, पर इसे कितने डिजिट बन सकते हैं ये भी जरूरी नहीं, वन एट वन भी हो सकता है, टू टू एट भी हो सकता है, ऐसे कुछ भी हो सकते हैं। यानी थ्री डिजिट का नंबर हम मान सकते हैं एक्स वाई जेड और इनका सम टेन बोला है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, देखो आप चाहो तो आगे आप वन रख सकते हो या नाइन या जीरो रख सकते हो, है ना, या वन जीरो, मतलब टोटल टेन होना चाहिए। पहले प्लेस पर आप वन टू थ्री रख सकते हैं, जीरो नहीं रख सकते, नहीं तो थ्री डिजिट नहीं होता। इसका मतलब x की वैल्यू को हम ऐसा सोच सकते हैं कि वन प्लस टी, जिसमें t को आप जीरो से भी स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि y तो greater than equal to zero होगा, z भी। तो इसका मतलब आप x की जगह ऐसा t plus y plus z मान लें तो ये अपने आप ही नाइन हो जाएगा। आपको याद होगा इसकी इक्वेशन का फॉर्मूला क्या होता है, n plus r minus one C r minus one. तो n कितना है, nine plus three minus one C three minus one, तो इलेवन सी टू, तो eleven into ten upon two यानी फिफ्टी फाइव। बस इसमें एक ही चीज याद रखनी थी बेटा कि पहले प्लेस पर जीरो नहीं आएगा, y और z zero zero हो सकते हैं पॉसिबिलिटी। जैसे ये देखो मैंने बताया वन नाइन जीरो या वन जीरो नाइन, बट ऐसा भी हो सकता है two eight zero two zero eight, इसका भी पर पहले प्लेस पे नहीं होगा। तो x की वैल्यू को हम ऐसा सोच लें कि वन के बाद स्टार्ट होगी तो इसमें वन सब्ट्रैक्ट कर दिया तो नाइन हो गया, और इसके सॉल्यूशन निकालना हमने सीखे हुए थे, right. Note down this question. फिर देखिए ये कॉम्प्लेक्स नंबर का क्वेश्चन है, थोड़ा सा टाइम लेगा पर करते हैं। जेड वन माइनस वन का मॉड जो है वो रियल जेड वन है, जेड टू माइनस वन का मॉड जो है वो रियल जेड टू है, and argument of Z one minus Z two pi by three है, ठीक है। तो बताना है कि imaginary part of Z one plus Z two क्या होगा। सुनिए पहले थोड़ा सा इस क्वेश्चन को समझें तो हमें समझ में आएगा क्या क्या। देखिए सबसे पहले आर्गुमेंट ऑफ जेड वन अगर मैं ये मान लूं X one plus iota Y और जेड टू मैं ये मान लूं X two plus iota Y, तो कभी भी ऐसा लिखा हो ना argument of Z one minus Z two, तो इसका मतलब होता है tan inverse इसको y one x one y one x two y two, इसका मतलब होगा y one minus y two upon x one minus x two. याद रखिएगा ये बात, ये इसका मतलब है। ऐसे ही imaginary z one z two मतलब आपसे ये पूछा है, imaginary part of z one plus z two का मतलब जानते हो क्या पूछा है आपसे, y one plus y two पूछा है, क्या होगा। अच्छा, आपने इसको लिखेंगे z one minus one equal to real z one का मॉड है ये, तो स्क्वायरिंग कर दें तो आप ऐसा लिख सकते हो ना, x one minus one का whole square plus y one square equal to x one square. Solve करेंगे तो क्या आएगा, एक्स वन स्क्वायर कैंसिल, तो y one square minus two x one plus one equal to zero and similarly y two square minus two x two plus one equal to zero. Yes और नो, क्योंकि सेम इक्वेशन है, दोनों को सब्ट्रैक्ट किया तो y one square minus y two square equal to, हाँ ऐसा वन से वन कैंसिल हो गया, ये होगा उधर जाएगा तो ये ऐसा जाएगा two times of x one minus x two. Yes और नो। देखिए जब माइनस किया होगा तो minus two x one common, एक मिनट एक, हाँ ठीक है, टू एक्स वन, हम्म ठीक है। अच्छा ये दिया भी है अपने को, ये कितना दिया है, पाई बाई थ्री दिया है, यानी y one minus y two upon x one minus x two equal to ten pi by three, this is root three, ये दिया है, ठीक है। तो एक बार बताइए आपके पास हो गया क्वेश्चन बेटा, y one minus y two upon x one minus x two equal to, आप ऐसा लिख सकते थे two upon y one plus y two, this is root three equal to two upon y one plus y two. तो y one plus y two equal to ये आ गया बेटा टू बाय रूट थ्री, ये देखिए two by root three, yes और नो, इसको बस आपने सब्ट्रैक्ट कर दिया। ओके, कितना बढ़िया और समझने वाला क्वेश्चन था, नोट करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए let lambda square plus one into x square minus four x lambda plus two equal to zero be a quadratic equation, then set of value of lambda if exactly one root of quadratic equation lie in zero and one. ठीक है, क्वेश्चन को समझिए जरा ध्यान से कि ऐसी एक इक्वेशन दी हुई है, lambda square plus one into x square minus four x lambda plus two equal to zero. इसके रूट जीरो और वन में लाए कर रहे हैं। कभी भी याद रखिए किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स अगर मैं बोलूं कि अल्फा कॉमा बीटा में लाए कर रहे हैं तो F alpha into F beta हमेशा less than equal to zero होगा, क्योंकि इसके बीच में लाए कर रहे हैं तो एक पे नेचर पॉजिटिव दूसरे पे निगेटिव, दोनों का मल्टीप्लाई निगेटिव, या फिर अगर वही रूट हुआ तो जीरो भी हो सकता है। अब अगर मैं इसमें देखूं तो F one into F zero कितना है, less than equal to zero, तो जीरो रखो इसमें, ये जीरो ये जीरो, टू बचा, वन रखो तो वन रखा तो क्या होगा बेटा, टू इंटू वन रखा तो lambda square plus one minus four lambda plus two, यानी ऐसा बोल सकते हो lambda square minus four lambda plus three less than equal to zero. इसके फैक्टर बन गए one comma three, positive negative positive. इसके हिसाब से lambda belong to one three है। बट थोड़ा सा ध्यान रखना, पहले के रूट दिए थे जीरो कॉमा वन, इसके आ रहे हैं वन से थ्री, तो वन पे थोड़ा सा चेक कर लो कि इक्वेशन वन पे देती क्या। अगर मैं यहां वन रख दूं तो क्या आएगा बताओ, वन, अगर ऐसा हो रहा हो कभी कनेक्टेड होते हुए दिख रहे हो तो तो टू एक्स स्क्वायर, वन रखा minus four lambda plus two equal to zero, या एक्स स्क्वायर, एक्स था यहाँ, minus two x plus one, तो देखो इसके रूट वन वन सेम आ रहे हैं, इसका मतलब वन इसका रूट नहीं लेना चाहिए, तो इसको ऐसा ना लिख के ऐसा लिखना वन टू थ्री, ये वाला करेक्ट आंसर होगा। ओके, तो ये बात क्लियर है आपको। तो पेपर देखो, अगर आप ध्यान से देखोगे ना, मैं आपको एक ही बात बोलूंगा, जब भी पढ़ें, चाहे कहीं भी पढ़ें, चाहे आप impetus gurukul ज्वाइन करें या कहीं पर भी, ऐसी जगह पढ़ें जहां आपके कंसेप्ट क्लियर हो, लॉजिकल टेक्निक्स आपकी क्लियर हो, ऑप्शन कैसे रिजेक्ट करते हैं वो क्लियर हो, छोटी छोटी चीजों पे वर्क करें, बहुत बेस बना के पढ़ाई करें, टफ क्वेश्चन की जगह वो क्वेश्चन करें जिनसे आपके कंसेप्ट बिल्ड होते हैं। चलिए नोट कर लीजिए सारे question. Thank you and all the best.